नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल AB tech में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे LT grade भर्ती के अंतर्गत सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाले क्वेश्चंस के बारे में। चार छः दिन से लगातार छात्रों द्वारा ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि क्या हमें LT grade के अंतर्गत जो एग्जाम होगा उसमें जीएस पार्ट वन को क्वालिफाई करना कंपलसरी है। अगर कोई कैंडिडेट जीएस पार्ट वन को क्वालिफाई नहीं कर पाता है तो क्या वो डिसक्वालीफाई हो जाएगा? कुछ छात्र ये भी पूछ रहे हैं कि क्या हम पार्ट टू को क्वालिफाई करके इसमें जॉब पा सकते हैं। तो इस वीडियो में आपको सारी जानकारी मिलेगी, विद प्रूफ मिलेगी। तो वीडियो को आप लोग लाइक और शेयर कर दीजिए, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसका एग्जाम पैटर्न समझ लेते हैं। तो यहाँ पर आपका एग्जाम पैटर्न है। LT grade की भर्ती में यहाँ पर जो आपका प्रश्न, प्रश्न पत्र होगा उसमें आपका एक ही पेपर होगा, केवल वन क्वेश्चन पेपर होगा आपका, ठीक है। और ये जो एक पेपर होगा ये दो पार्ट में डिवाइड होगा। पहला पार्ट होगा आपका जनरल स्टडीज़ का, जिसके थर्टी क्वेश्चंस होंगे, और दूसरा पार्ट होगा आपके मेन सब्जेक्ट का, जिस विषय से आपने आवेदन किया होगा उसके 120 क्वेश्चंस होंगे। टोटल क्वेश्चंस आपके 150 होंगे। 150 नंबर का भी पेपर होगा और इसके लिए दो घंटे का आपको टाइम दिया जाएगा। यानी आपका जो एक क्वेश्चन करने का समय रहेगा वो एक मिनट से भी कम का रहेगा, क्योंकि 120 मिनट में आपको 150 क्वेश्चंस करने हैं आपको, ठीक है। तो अब यहाँ पर हम बात करते हैं मुद्दे को लेकर के क्या हमें इस पहले पार्ट को और इस दूसरे पार्ट को अलग-अलग क्वालिफाई करना है या हमें सिर्फ ओवरऑल एग्रीगेट नंबर ही चाहिए। तो नोटिफिकेशन में अगर आप देखेंगे दोस्तों तो यहाँ पर देखिए 19 नंबर पर साफ शब्दों में स्पष्ट किया गया है। यहाँ पर देखिए लिखा है the minimum efficiency standard for S C and S T candidates is fixed that is thirty percent. इसी प्रकार लिखा है similarly the minimum efficiency standard for candidates of other categories fixed that is forty percent. यानी एस सी एस टी के लिए थर्टी परसेंट और ओ बी सी और अनरिजर्व कैटेगरी के लिए फोर्टी परसेंट यहाँ पर फिक्स करके दिया गया है। ये क्वालिफाइंग मार्क है, ठीक है, मेरिट लिस्ट में जाने के लिए, ना कि सिलेक्शन के लिए। जो अभ्यर्थी इस कट ऑफ को क्वालिफाई करेंगे वो फिर फाइनल मेरिट लिस्ट के लिए जाएंगे और वैकेंसी के मुताबिक top to bottom bottom merit list बनेगी, उसमें जिन अभ्यर्थियों का नाम आएगा वो फाइनली सिलेक्ट माने जाएंगे। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो साफ तौर पर यहाँ पर ओवरऑल की बात की गई है, ना कि सेक्शन वाइज कट ऑफ की बात की गई है। सेक्शन वाइज कहीं पर भी यहाँ पर मेंशन नहीं है, आप इसको अच्छी तरीके से पढ़ सकते हैं इत्मीनान से, ठीक है। तो ये बात एक चीज़ यहाँ से क्लियर होती है कि आपको परीक्षा में ओवरऑल ही नंबर लेकर के आने हैं, ओवरऑल ही कट ऑफ आपकी काउंट की जाएगी, सेक्शन वाइज आपकी कट ऑफ काउंट नहीं होगी।
ठीक है, जो यहाँ पर बात की गई नोटिफिकेशन में थर्टी परसेंट और फोर्टी परसेंट की, वो एक सौ पचास में से है, ना कि थर्टी या एक सौ बीस में से है। ठीक है, तो अगर आप चाहते हैं कि हम केवल पार्ट टू को पढ़ करके पार्ट टू का एग्ज़ाम दे करके ही क्वालिफाई कर जाएं तो बिल्कुल आप कर सकते हैं। ठीक है, ज़रूरी नहीं है कि आप पार्ट वन को अटेम्प्ट करें और पार्ट वन में भी क्वालिफाई हों और पार्ट टू में क्वालिफाई हों तब आप क्वालिफाई माने जाएंगे। नहीं, ऐसा नहीं है। आप चाहें तो पार्ट टू को भी पढ़ करके क्वालिफाई कर सकते हैं, बशर्ते आप जो है वो मेरिट लिस्ट में आने चाहिए। जो क्राइटेरिया है फोर्टी परसेंट थर्टी परसेंट का वो फॉलो होना चाहिए, उसके बाद आप मेरिट लिस्ट में आने चाहिए। ठीक है, लेकिन ये ज़रूर है कि अगर आप पार्ट टू पढ़ते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर एक सौ बीस क्वेश्चंस आएंगे और एक सौ बीस क्वेश्चंस में भी आपको जो है वो पूरे मार्क्स लेकर के आने होंगे जो कि आपकी सिलेक्शन की कट ऑफ के अंतर्गत आएंगे। तो अगर आप जनरल स्टडीज़ भी कवर करते हैं तो यहाँ से एक नॉर्मल भी कैंडिडेट होता है तब भी जनरल स्टडीज़ में काफ़ी क्वेश्चन सही हो जाते हैं अगर आपकी करंट की अच्छी खासी नॉलेज है, ठीक, क्योंकि ज़्यादा करंट होता है और जो कोई हिस्ट्री जीएस वगैरह भी होता है। तो अगर आप पढ़ना चाहें तो दोनों को पढ़ सकते हैं, नहीं तो सिर्फ अगर आप सब्जेक्ट को ही फोकस कर रहे हैं तब भी आप यहाँ पर क्वालिफाई कर सकते हैं। एक चीज़ मैं आपको बता दूं, इस परीक्षा में जो आपका नेगेटिव मार्किंग रहेगा वो वन बाई थ्री का रहेगा। यहाँ पर देखिए साफ शब्दों में अठारह नंबर पर दिया गया है कि पेनाल्टी या नेगेटिव मार्किंग जो रहेगी वो आपकी वन थर्ड रहेगी, that is zero point three three, यानी तीन गलत क्वेश्चन करने पर आपका एक सही उत्तर भी जो मार्क नंबर होगा वो कट जाएगा। ठीक है, तो अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर सिलेबस की। तो ये आपके सामने जनरल स्टडीज़ का सिलेबस है जिसमें आपका हिस्ट्री होगा, इंडिया का भी होगा और, और भी कई सारी चीज़ें हैं, जियोग्राफी है आपका, इंडियन भी होगा, वर्ल्ड भी होगा, पॉलिटी मिलेगा आपको, कॉन्स्टिट्यूशन मिलेगा और पंचायती राज हो गया इसमें, इकोनॉमिक्स भी आपको मिलेगा, सोशल डेवलपमेंट भी है, करंट इवेंट्स है, नेशनल इंटरनेशनल स्पोर्ट इम्पोर्टेंस भी है, और एग्रीकल्चर भी है, साइंस भी है, ठीक है, मैथ्स भी है और यूपी स्पेशल भी रहेगा। तो ये सारी चीज़ें आपको आएंगी तीस नंबर के अंतर्गत। तो अगर आप इनको स्किप करना चाहते हैं तो बिल्कुल कर सकते हैं, आप पार्ट टू की तैयारी करके आप लोग भी यहाँ पर क्वालिफाई हो सकते हैं। ठीक है, तो I hope आपको चीज़ें समझ में आई होंगी। जो आप लोगों के डाउट थे कि क्या जीएस पार्ट वन को क्वालिफाई करना ज़रूरी है, तो बिल्कुल ज़रूरी नहीं है। ठीक है, पार्ट टू को भी पढ़ करके आप क्वालिफाई कर सकते हैं। अब अगर आप पूछें कि जीएस के लिए कैसे तैयारी करने, जीएस के लिए कौन-कौन सी बेस्ट बुक्स हैं, तो दोस्तों उसका वीडियो हमने ऑलरेडी बना दिया हुआ है हमारे यूट्यूब चैनल पर, ये आपको वीडियो मिल जाएगा। देखिए यूपीपीएससी एलटी ग्रेड सामान्य अध्ययन पार्ट वन की तैयारी कैसे करें, सिर्फ तीन किताबें हमने इसमें बताई है। एक महीने पहले का वीडियो, अगर आप इसको देखेंगे तो आपकी ये जो क्वेरी है कि पार्ट वन की तैयारी कैसे करें, ये यहाँ से आपकी सॉल्व हो जाएगी। I hope आपको इस वीडियो में चीज़ें समझ में आई होंगी।
वीडियो को पसंद वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।